दोस्तों आप लोग का फिर से इंग नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों चलिए आज देखते हैं लेंगराज टेंपुल का जो आसपास का भियू और थोड़ा जानकारे देने के कोसिस कर रहा हूं तो चलिए वीडियो को देखते रहे हैं दोस्तों लिंगराज मंदीर उरिशा की राजदनी वुवनिशर में अवस्तित है यहां सबसे पूराने मंदीर है और सबसे जादा लंबाई यहां दज़वी और ग्यारवी सातवदी में बनवाया गया था इस मंदीर का निर्मान राजा ललाटे केंदू ने करवाया था लिंग राज का मतलब है लिंग की राजा और कहवत है इसका लिंग का लंबाई और चोड़ाई समान है मंदिर का प्रांगन एक सब पचास मीटर मंदिर की शिखर की उचाई एक सो असी फिट का है और दोस्तों इसका बनावट भी बेहद उतक्रिष्ट है इस मंदिर में हरी हर एक साथ आपको देखने कें मिलेगा और कहा जाता है ये एक साथ दर्शन करने से आपका पाप मोचन होगा वगवन शीव और विश्णू एक साथ होने से अर्ख फूल और तुलसी एक साथ सिबलिव में चड़या जाता है और यहां दर्शन करने से पाप मोचन होता है कहा जाता है पूरी जगना धब जाने से पहले लिंगराज मंदिर को दर्शन किया जाना चाहिए लिंगराज बिशाल प्रांगन में अनिको देवी दिवता के चोटे चोटे मंदिर है और इसका अंदर जो छोटे-चोटे मंदिर है उसका बनावट भी बेहद पूतक्रिष्ट है दोस्तों देखे कितना सुन्दर से पार्क बना हुआ है और पहले से बदल गया है उसका आसपास व्यूँ और यह मुख्यों द्वार है देख सकते हैं यहीं से आप लोग अंदर जाओगे देखे कितना सुन्दर लग रहा है आसपास व्यूंदर जाने के लिए आप लोग मोबाइल और सूज यह लेदर का यह अलाव नहीं है तो यह जो स्टांड है यहीं पर आप लोग रख के आप लोग पर जाना पड़ेगा और अंदर पर अंदर जाने का सार्जस फ्री है गजै जाने के लिए के दूड़ी से मेर फुड़ा दिखा रहा हूं आप लोग के तो दोस्तो यहा आप लोग इजिली आ सकते हैं गोवां स्टेशन से आप लोग को और टाउन बाज भी मिलता है आप लोग इजीली आ सकते हैं और और अपना भेकल से आओगे तो पार्किंग का भी बंदवस्त है और रहने के लिए गेस्टाउस बगरा इसका आसपास भी है और आके आप लोग रूख सकते हैं चलिए आप लोग को पुरा वांडरी दिखाता ह और दोस्ते एक खास बात है कि मंदिर के कि ऊपर जो हर जगा पर चक्र रहता है लेकिन यहां धनुष है देख सकते हैं दोस्तों यह चारो तरब जो बाउंडरी है तो मैं आप लोग को दिखा रहा हूं चलिए आगे देख़ो यहां देखे पत्थर का काम कैसा चल रहा है वो पत्थर को पुरारी से काट रहे है और इसका काम यहें पर काम चल रहा है पुछ काम रिपारिंग वगरा चल रहा है बालारी प्राइब इंडरी प्राइब यहाँ सिर्ड़ जात। प्राइब जात। दोस्तों लन हिंदिजम लोग जो आते हैं देखने के लिए मंदिर को दर्षन करने के लिए तो इसका पास एक स्टेसक जैसा बना हुआ है उपर से देख सकते हैं तो देख सकते हैं आप लोग चलिए दिखाता हूँ आप लोग तो मैं जा रहा हूँ स्टेज जैसे जब बना हुआ है बाहर से मतलब बाउंटरी के पास वहीं से आप देख सेकते हैं अंदर का भीव यह राइट हैंड साइट जाके आप लोग को स्टेज के उपर चड़ना पड़ेगा तो वहीं से देख सकते हैं आप लोग को दिखा रहा हूँ बाहर और अंदर का में जारा मतलब नौन हिंदी जिर्म लोग जो आते हैं वो लोग भी दर्शन कर पाएंगे यह अच्छा बंदवस्त किया हुआ है यहाँ कितना सुन्दर बगीचा बना कर रखे हैं पर चलते हैं वापस आप लोग को और कुछ दिखाने का प्रैस कर रहा हूं तो पूरा मंदिर के वाउंडरी में घूंक आप लोग को दिखा दिया अभी फिर आ गया मंदिर के मुख्य द्वार के वर तो दोस्तों आज के लिए आप लिए वाप लोग को दो पादे आपूरी आप लोग को दो नगा अज़ के लिए वाप लोग कर दो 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 दोड़े आप लिए अज़ के लिए इतना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई